किसी ने क्या ये चीज़ नोटिस की कि रोज़गार मिलने वाला इशू अब उठना क्यों बंद हो रहा है? अभी तो वो ऐसा एसेंशियल समय है जब पूरा देश, पूरी दुनिया एक पेंडेमिक से जूझ रही है और उसके साथ साथ EconomicCrisis से भी जूझ रही है। किसी ने ये क्यों सवाल उठाया कि जो बच्चे इस पेंडेमिक में ग्रेजुएट होकर निकल रहे हैं, जिन्होंने कॉलेज छोड़ा, जिन्होंने अभी अभी स्कूलिंग ख़त्म की है, तो वो तो खैर अभी नए कॉलेज में जाएंगे, लेकिन उनके लिए भी कुछ होना चाहिए कि अगर वो कॉलेज में जाएं और पढ़ना उन्हें ऑनलाइन ही पड़े और फीस पूरी देनी पड़े कॉलेज की, तो उनके लिए क्या सॉल्यूशन है, ये सोचने की ज़रूरत है। दूसरी चीज़ ये कि जो लोग, जो का बच्चे उन इंस्टीट्यूट से निकले हैं, उन colleges से निकले हैं जिन्होंने ऑनलाइन एग्ज़ाम कंडक्ट करा दिया है और डिग्रियां बस मिल जाएंगी अगले एक दो महीने के अंदर अंदर, तो उन बच्चों का क्या? वो फर्दर स्टडीज़ तो नहीं कर सकते, सब नहीं कर सकते एटलीस्ट, क्योंकि जो एक डेढ़ साल का जो ये गैप है जो माहौल को सुधरने में लगेगा, बच्चे इस बीच या तो ड्रॉप करने का सोचेंगे या तो डिस्टेंस लर्निंग करेंगे, क्योंकि पूरा पैसा दे के कुछ बड़ा बड़ा प्रोफेशनल कोर्स करना ये भी पॉसिबल नहीं है और बेसमझदारी की बात भी नहीं है। आ, मुझे उन लोगों से जो बात बात पे प्लेकार्ड, प्रोटेस्ट, क्रिटिसिज्म लेके आ जाते हैं, उनसे मेरा सवाल है, बहुत वाजिब सवाल लगे अगर तो कमेंट करना और शेयर करना। जो आप लोग हर बार उठ के खड़े हो जाते हैं कि सरकार ने रोज़गार नहीं दिए, इतने रोज़गार कहते नहीं दिए, मैं कह रहा हूँ कि सरकार ने वो सारे वादे अपने पूरे कर दिए हैं, ठीक। और मेरे पास सरकार के लिए भी एक बहुत बड़ा क्रिटिसिज्म और क्वेश्चन है, तो अगर आप एग्री करते हैं तो आप शेयर करिएगा। जैसा भी मैंने खुद कहा कि सरकार ने अपने वो जॉब वाले वादे पूरे किए, तो वो जो वो वादे थे उन्होंने पूरे किए इनडायरेक्ट या डायरेक्ट जॉब क्रिएशन से, वो दूसरा मैटर है, क्योंकि बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर, बहुत सारी ऐसी चीज़ें बनी जिसमें jobs मिली हैं, और दो करोड़ तो बहुत छोटा नंबर है, उसकी बात ही नहीं हो रही है। बात यह है कि हम जो बेसिक, जो हमारी रूट कॉज है, उसमें हम कब सोचेंगे। मैंने कभी अपने देश में, चाहे राइट विंग के थ्रू, चाहे लेफ्ट विंग, चाहे कम्युनिस्ट, मार्क्सिस्ट, इस्लामिस्ट, जो भी फोर्सेस हैं, उनके थ्रू कभी भी, क्योंकि सबके पास अपना एक नैरेटिव है कि हम अपने तरीके से देश को चलाना चाहते हैं और हमारी ये आइडियोलॉजी है जो देश को आगे ले जाए या फिर देश को तोड़ दे, वो उनकी अपनी थॉट प्रोसेस है। तो कभी इन लोगों ने जॉब क्रिएशन के लिए, जॉब अपॉर्चुनिटी के लिए, आ, क्या इस बात के लिए वो रोड पे आए कि हमारा जो education system है, जो हमें आज तक वही पढ़ाता आया है जो हमें पिछले पचास साल से पढ़ा रहा है, ठीक। आज मैं जो भी पढ़ के ग्रेजुएट हुआ हूँ, एक एग्जांपल दे रहा हूँ, वो उसी चीज़ का आगे पीछे का वर्जन है जो शायद कभी मेरे पापा ने पढ़ा होगा। आप समझने की कोशिश करिए कि आपकी पुरानी जनरेशन ने जो पढ़ा होगा, आपको उसी चीज़ को और थोड़ा सा आगे पीछे करके इंग्लिश में पढ़ा रहे हैं और कुछ नहीं।
कुछ नहीं, आपने कुछ नया नहीं पढ़ा। अगर आप ट्वेल्थ तक की पढ़ाई करते हैं, उसका बी कॉम करते हैं, आपने कुछ नया नहीं किया। और इनफैक्ट आजकल का सिर्फ बेसिक सा वही ट्रेंड है, या तो इंजीनियरिंग कर लो या डॉक्टर बन जाओ या I S P C S, ये वो, कुछ नहीं, हमारे पास कोई स्कोप ही नहीं है। लेकिन अगर आप गूगल यूट्यूब पे जाते हैं और सर्च करते हैं कि जॉब की कितनी वैरायटी, कैटेगरी, जगह है, वो कौन-कौन सी जगह है जहाँ पे आप ऐसी ऐसी जॉब कर सकते हैं जो आपके इंटरेस्ट के हिसाब से, आपकी क्यूरियोसिटी के हिसाब से आपसे काम करवाया जाएगा और आपको पैसा उससे कई गुना ज़्यादा दिया जाएगा जो आज की ट्रेडिशनल jobs में मिलता है, और सेटिस्फैक्शन भी मिलेगा। आप एक बार को यहाँ अपने आप को घिस घिस के परेशान हो जाएंगे सिस्टम में, लेकिन आपको वो चीज़ नहीं मिलेगी। लेकिन अगर आप पूरी वैरायटी में जाएँ जो एक्चुअली में एग्जिस्ट करती है, जिसके बारे में हमें कभी बताया ही नहीं गया। आपने इस बात के लिए कभी सरकार को क्रिटिसाइज़ किया कि आपने इनोवेशन को क्यों नहीं इंट्रोड्यूस कराया? जो education system हम फॉलो करते हैं उसको चेंज करने की बात आप कब करेंगे? समझिए, वो तरीका जो पढ़ाई का होता है उसको चेंज करने के बाद आप कब करेंगे? क्या हम ई लर्निंग और डिजिटल और जितने भी तरीके होते हैं जो इनोवेटिव, वो वहीं तक सीमित है कि क्लासरूम में एक प्रोजेक्टर लगा दिया और बोर्ड पे वो रिफ्लेक्ट हो रहा है और बस हो गया, हो गया, मॉडर्नाइज हो गया, बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं, और एसी लग गई क्लास में, बस। ये, ये कैसी बेवकूफ़ियत वाली सोच है। अगर आप लोग यहाँ तक देख रहे हैं, मेरी बात से एग्री करते हैं तो शेयर करिएगा। शायद कुछ चीज़ें बहुत शेयर होने पे कुछ ऐसे पोटेंशियल यूज़र्स तक या व्यूअर्स तक कह दूँ पहुँचें, पहुँच सकती हैं जो मेरी बात को, या मेरी बात नहीं होती वो फिर अगर, अगर आप बहुत ज़्यादा शेयर करेंगे तो वो बात मेरी नहीं रह जाती, फिर आप सबकी हो जाती है कि जनता इस बात के लिए एग्रेशन दिखा रही है, जनता चाहती है कि इस बात पे काम किया जाए। तो हो सकता है कोई ऐसा आदमी जो ऊपर तक बात पहुंचाए और इस पर सोचने पे मजबूर कर दे। और इसमें, इसमें सिर्फ मेरा फ़ायदा नहीं है, आपका भी फ़ायदा है, आप सोच के देखिएगा। दूसरी चीज़, अगर हमें अब तो जो ग्रेजुएट हुए हैं उनका तो बेड़ा गर्क हो गया है, उसके लिए भी सरकार कुछ करना चाहिए, लेकिन हमें जो आज तक पढ़ाया गया है और भविष्य में आगे आने वाली जनरेशन को पढ़ाया जाएगा, उसमें चेंज कब लाया जाएगा? फॉर एग्जाम्पल, अगर एआई, डिजिटल मार्केटिंग, जितने भी A R, augmented reality, gaming, Python, Java, जितने भी, मतलब हर वो नई टेक्नोलॉजी से डील करने की पढ़ाई, ये मशीन लर्निंग और ये सब, ये सब चीज़ें कब पढ़ाई जाएंगी रूट लेवल पे? एटलीस्ट कुछ नहीं तो जैसे ए बी सी डी पढ़ाते हैं तो ए बी सी डी की इतनी बेसिक नॉलेज हो जाती है हमें कि इंग्लिश भाषा समझ में आने लग जाती है। उसी तरीके से एक बेसिक नॉलेज ट्वेल्थ तक दे दो, उसके बाद प्रोफेशनल बड़े बड़े कोर्सेस एक उसकी वेटेज के साथ कि अगर आप इसको करके भी निकलेंगे तो सम, समाज में उतना ही सम्मान मिलेगा जो कि नहीं मिलता है। अगर आप यहीं नॉर्मली जो ट्रेंड में चलते हैं ना, M B A, B com, ये वो इंजीनियरिंग, ये सब कर, इसके अलावा कुछ और पकड़ते हैं आप अगर आर्ट्स में, कॉमर्स में, आपकी उतनी इज्जत नहीं होती।
लेकिन क्रेडिबिलिटी अगर बनाएंगे, इन सब्जेक्ट्स की इज्जत करेंगे, इन सब्जेक्ट्स को वैल्यू देंगे, बच्चे पढ़ेंगे, उनको एक, उनके सामने एक वाइडर स्कोप खुल जाएगा। वो डिसाइड करेंगे कि हम इस नई चीज़ के साथ कहाँ जा सकते हैं। समझिए इस बात को। अगर आज की डेट में फॉर एग्जांपल अगर मैं बी कॉम करके निकला हूँ तो मेरे पास कुछ ऑप्शन नहीं। लोग कहते हैं ना बी कॉम कर लो, वाइड वेराइटीज़ ऑफ ऑप्शन खुल जाएंगे। ऐसा कुछ नहीं, घंटा। अगर आपको दस पंद्रह हज़ार की जॉब मिल रही है, पंद्रह बीस लाख रुपए खर्चा करके, सबसे बेवकूफ़ों वाला ये कोर्स है। मेरा कहना ये है कि हम लोग अपने आप को फूल बनाना छोड़ें, सही चीज़ के लिए प्रोटेस्ट करें, सही चीज़ के लिए रोड पे आएँ और उन चीज़ों के लिए रिफॉर्म्स लाएँ जो वाकई में एसेंशियल है bharat का भविष्य बनाने के लिए। क्योंकि जिन्होंने हमारे यहाँ का ये education system इंट्रोड्यूस कराया है वो खुद वो सिस्टम फॉलो नहीं करते, इसीलिए लोग यहाँ से भाग भाग के फ़ॉरेन पढ़ने जाते हैं और वहाँ पे वो चीज़ें पढ़ते हैं जो भविष्य में लोगों को ज़रूरत है। सुंदर पिचाई ने क्या आपको लगता है यहीं से सारी पढ़ाई की है और वहाँ जाके गूगल का सीईओ बना हुआ है? आप सत्य नडेला, सुंदर पिचाई, बड़े बड़े सीईओ जो दुनिया की बड़ी बड़ी कंपनियों को लीड कर रहे हैं, उनका कभी आप education system समझिए कि उन्होंने वो ज्ञान प्राप्त कहाँ से किया, उन्होंने वो डिग्री प्राप्त कहाँ से की। और दूसरा एंगल, अगर सबको डिग्री नहीं भी होती तो जो एंटरप्रेन्योरशिप है, बिजनेस स्किल है, मैनेजमेंट, ये सब चीज़ें भी एक अलग तरीके से उनको पढ़ाई जा सकती हैं और मोटिवेट किया जा सकता है। एक नया सिस्टम आना चाहिए, जैसे हमारे यहाँ startup India, digital India, make in India, ये सारी चीज़ें हैं जो बूस्ट देती हैं नए पोटेंशियल बिजनेसमैन को, एंटरप्रेन्योर्स को, जो उनको उनके बिजनेस करने को, उनको उनको उनके आइडियाज़ को आगे बढ़ाने में मदद करे। लेकिन मुझे नहीं लगता ये भी बहुत इफेक्टिव है। मुझे सच में मुझे नहीं लगता, क्योंकि ग्राउंड लेवल में मुझे वो दिखता नहीं है। अगर मुझसे कोई बात करेगा, अगर कोई कर सकता है, अगर कोई पोटेंशियल व्यूअर देख रहा है जो मुझसे सुझाव ले सकता है, तो मेरे पास बहुत सारी क्वेरीज हैं, बहुत सारे सवाल हैं, बहुत सारे सुझाव हैं, मैं दे सकता हूँ। कमेंट में आप बात कर सकते हैं मुझसे, या फिर बहुत सारे सोर्स हैं, मैं वीडियो के एंड में आप देख सकते हैं इंस्टाग्राम पे मेरे बहुत सारे सवाल हैं। अगर कोई देख रहा है, कोई शेयर कर सकता है इस वीडियो को तो बिल्कुल करे, और इस मुद्दे पे बात होनी बहुत ज़रूरी है। खैर, मुझे अच्छा लगेगा अगर आप इसमें सीरियसनेस दिखाते हैं, इसको शेयर करते हैं, वरना आप भी हाथ पे हाथ धर के बैठे रहिए, किसी का कुछ नहीं जा रहा है। jai hind, Vande Mataram.
I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the bando.